गर्मियों के मौसम की तीखी दूप के बाद आज मौसम ठंडा हुआ है हावा भी बहुत ठंडी चल रही है और राद को बारिश हुई है और एक बारा वेदर देखिये तो थोड़ा कलीन और ठंडा लग रहा है और सोचा कि अपनी जो नुकरी गोडी है वाइट फैरी इसके ओपर एक राइडिंग वाला वीडियो बनाया जाए और खुद राइडिंग करने का मन था और सोचा चेक करते हैं कैसी चलती है हमारी वाइट फैरी जी हाँ दोस्तो आप देख रहे हैं गुर्देव फोटोग्राफिक्स और आज मैं आपके सामने अपनी नुकरी गोडी वाइट फैरी के ओपर राइडिंग कर रहा हूँ दोस्तो ये गोडी थोड़ा टाइम पहले मेरे पास आई है और राइडिंग की बहुत ज़्यादा चालू नहीं है इसको बहुत ज़्यादा राइड नहीं किया गया अभी तो चार साल की है और एक बच्चा दे चुकी है और इसके जो पहले वाले आउनर थे वो इसके उप इस गोडी के उपर मेरी पहली राइड है आज इसको मैं चेक कर रहा हूँ मुझे इस गोडी के बारे में जैसे हर वीडियो में बोलता हूँ कि कुछ नहीं पता इसके ब्रेक्स कहां पे हैं ये कितनी स्पीड पे चलेगी इसका एकसीलेटर कहा है तो आज जब पहली बार इ हैं तो आप भी चेक करें मैं भी चेक करता हूँ देखते हैं क्या करती है ये गोडी कैसा चलती है क्या चाल है क्या ट्रॉट केंटर में कैसी है आईए वाह बेटा ये क्लिप देखकर आपको कैसा लगा पीछे वाला मौसम भी नोट करें और सामने गोडी की चाल नोट करें ये गोडी की पहली राइड है जो मैं इसको आज 20-25 मिनट राइड किया हूँ अपने फारम के आसपास रोड पे और इस मौसम में जब खेत खाली होते हैं गेहूं की फसल कटी हुई है गर्मिया है खेत खाली है इसके बाद चावल की खेती शुरू हो जाएगी और तब तक इतना मज़ा होता है कि खाली खेत में लंबी राइड करें जैसा मरजी गूमें पूरी जगा आपके पास होती है मैं कहीं बीजी रहता हूँ दोस्तों आज कल के दिनों में मेरे पास अपने फारम पे गोड़ियों पे राइड करने का बहुत टाइम नहीं होता थोड़ा रिलेक्स रखते हैं मगर कल भी ठंडा था आज भी बारिश हुई है इस वज़ा से जब ठंडी हवा का जोंका लगा तो दिल किया है कि एक बार गोड़ी पे बैठा जाए हर बार जब भी मेरे फारम पे नहीं गोड़ी आती है तो मैं सब का एक अच्छा सा वीडियो में दिखाया मगर लंबी राइड नहीं की इसके उपर मैंने थोड़ी लंबी राइड की और इसका कुछ क्लिप बनाया है मैं सोच रहा था रोड़ के नीचे उतारों रोड़ की उपर चड़ाओं आस पास सब इसको चेक कर रहा था कि कैसी चलती है और बड़ी ब मैं गुरदेव सिंग इस चैनल का ओनर जो भी गोड़ी पे सामने आपके बैठा हूँ मेरे को राइडिंग का बहुत शौक था जिस वज़े से मैंने गोड़ा गोड़ी खरीदना शुरू किया फार्म बनाया यूट्यूब चैनल चलाया और साथ में मेरे को वीडियो ग्रा में पास एक बहुत अच्छा जोरदार 66 गोड़ा था गिलेक्षी गिलेक्षी की अप्लेक्सी एक चोटा सा वीडियो प्लिप मेरे पास पड़ा है इस वीडियो में एड़ करता हूँ आई एक बार देखते हैं मेरे गोड़े गिलेक्षी को दोस्तों ये गोड़ा है मेरा गिलेक्सी गिलेक्सी मैंने अभी सेल कर दिया है ये बहुत अच्छी जगा चला गया है ये इसका एक पुराना वीडियो है जो पिछले साल दिवाली मंडी के उपर अमरित सर में राइटिंग करते हुए मैंने बनाया था मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ गिलेक्सी क्योंकि हमारी गोड़ी जो नुकरी है इसकी लाइन भी आपको बता सकूँ दोस्तों बहुती फेमस गोड़ा था राजू राजू डोड़ वाला जो मेरे बड़े बाई हैं बिंदर जी बिंदर संदू जी पिंदर जी जिनके पास प्रिंस डोड़ था अली डोड़ था राजू डोड़ था बड़े फेमस गोड़े रहे हैं तिनों संदू स्टड़ फार्म से उन्हें के फार्म की शान था राजू डोड़ और यह गिलेक्सी राजू का बच्चा है राजू डोड़ वाले का बच्चा है और जो मैंने जो मेरी गोड़ी है वाइट फैरी इसकी 64 इंच हाइट है और ये राइडिंग आज हम कर रहे हैं पहली बार इतना लंबा तो आईए मेरे साथ राइडिंग को एंजोई करें देखते हैं क्या कुछ करती है लास्ट तक बने रही है मेरे चैनल के साथ आप देख रहे हैं गुर्देव फोटो ग्राफिक्स थैंक यू बढस्ति झाल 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 झाल